हाय एवरीवन, आज की वीडियो थोड़ी स्पेशल होने वाली है। Today I am going to discuss my UPSC's interview 2018 वाला। तो देखिए, सबसे पहले I will tell you कि होता कैसे है, प्रोसीजर कहता है, कैसे होता है, मतलब बोर्ड में कितने मेंबर्स रहते हैं, इनिशियली कैसे जाना पड़ता है। स्टार्टिंग में मतलब मैं एक ब्रीफ में आपको बताऊंगा, फिर ब्रीफ में मैं बताऊंगा कि मेरा इंटरव्यू कैसा था, किस डायरेक्शन में किस तरीके के क्वेश्चंस थे और मैंने कैसे टैकल किया, अब आइडियल वे में क्या करना चाहिए था, इन सारी चीज़ों की हम बातें करेंगे। शॉर्ट वीडियो होगा 10-12 मिनट का। <clears throat> तो देखिए, सबसे पहले जैसे हम लोग को बुलाते हैं, कॉल अप लेटर वगैरह आता है, तो दो शिफ्ट में इंटरव्यूज होते हैं। एक मॉर्निंग शिफ्ट रहता है बिफोर 1:30 और एक इवनिंग शिफ्ट रहता है 2 बजे से शुरू होता है। तो मेरे को मॉर्निंग शिफ्ट वगैरह में बुलाया गया, हम लोगों ने रिपोर्ट किया 9 बजे, 9:30 से इंटरव्यू कन्वीन होना था। हम लोग एक बहुत सारे बच्चे थे, 8:30 9 बजे के आसपास UPSC के जो सामने वाले एरिया है वहाँ पे पहुँच गए। तो काफ़ी लोग फोटो क्लिप क्लिक्स वगैरह कराते हैं, आपस में बातचीत करते हैं, एक दूसरे के बैकग्राउंड को जानते हैं। फिर लाइन खुलती है, वहाँ पे एक CISF का गार्ड रहता है, UPSC का मेन गेट खुलता है, वहाँ से हम लोग को लाइन से बना के एक रिसेप्शन में जाते हैं। रिसेप्शन में हम लोग को एक टोकन नंबर मिल जाता है, जिससे जिस भी हम सीरियल वगैरह में आते हैं उसमें हमको एक टोकन नंबर मिल जाता है। टोकन नंबर जाते हैं तो फिर सेंटर में एक डोम रहता है, बहुत बड़ा डोम रहता है। डोम में एक राउंड टेबल टाइप का रहता है, बहुत छोटे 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 राउंड टेबल्स वगैरह लगे रहते हैं। उस राउंड टेबल के आजू बाजू पाँच छः पाँच छः लोग बैठते हैं और जो टोकन नंबर लिखा रहता है, जो आपको मिला रहता है, उस टोकन नंबर जिस भी पर्टिकुलर टेबल में आपको जाके वहां पे बैठना है। बैग वगैरह सारी चीज़ें ऑलरेडी बाहर दे, मतलब रख दी जाती है, आपके पास कुछ नहीं होना चाहिए, सारी चीज़ों की चेकिंग होती है, मोबाइल्स वगैरह पहले से ही बाहर बाहर रखवा दिया जाता है। अब वहाँ पे जैसे ही आप बैठते हैं तो ऑब्वियसली लोगों से बातचीत वगैरह होती है, प्रोफाइल वगैरह पता चलता है लोगों की, कैसे लोग वगैरह आते हैं, किस तरीके का प्रीवियस लोगों का एक्सपीरियंस रहता है, फर्स्ट टाइमर्स वगैरह भी बहुत बहुत रहते हैं। तो जैसे मेरे को उस टाइम पे मिला था भरत भूषण व्यास सर का बोर्ड मिला था, जो जम्मू एंड कश्मीर के मतलब चीफ सेक्रेटरी थे एंड एडवाइजर टू गवर्नर भी रह चुके थे। तो जैसे ही आए, जो एस्कॉर्ट आते हैं तो उनने आके बताया कि जैसे हम लोग का टोकन नंबर 6 था, टोकन नंबर 6 पे फर्स्ट एंट्री जो पौने दस बजे जिनकी एंट्री होनी थी, first I was the first person to go inside. Obviously first मतलब फर्स्ट सेटअप में था तो पर कभी देखा नहीं था, ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा नर्वसनेस वगैरह थी और ऑलरेडी लोगों ने बहुत हाइप बना के रखा था कि भाई UPSC का इंटरव्यू है, कैसा होता है, क्या होता है। गए अंदर तो इनिशियली जाके जो एक रहता है पूरा हर एक बोर्ड, अब देखो डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है कि 10-15 मिनट पहले जो लिफाफा रहता है, लिफाफा खुलता है, उसी 15 मिनट पहले ही बोर्ड पता चलता है कि आपको कौन सा बोर्ड वगैरह मिलना है। तो लोग जो लोग बोलते हैं ना जुगाड़ लगाना है, जुगाड़ लग जाती है, लग जाती है, तो दैट्स ऑल टोटल मिथ, क्योंकि आपके 10-15 मिनट पहले तो बोर्ड पता चल रहा है कि कौन सा बोर्ड है। हालांकि 8 से 10 बोर्ड रहते हैं, चेयरमैन बोर्ड डिस्ट्रीब्यूट वगैरह करता है। तो उस टाइम पे बीबी व्यास सर का बोर्ड मिला।
गए, थोड़ी देर बाहर वगैरह वेट किया, तो मॉर्निंग में इन लोगों के नाश्ता वगैरह आता है। जनरली क्या रहता है, बोर्ड में एक चेयरमैन और चार अदर मेंबर्स रहते हैं, और चार मेंबर्स में से कौन रहता है, एक साइकोलॉजिस्ट रहती है, हमेशा वो रहती है, इसलिए बोलो क्योंकि मेनली जो साइकोलॉजिस्ट रहती है वो फीमेल रहती है, और ऐसे कर्व शेप का रहता है, इन्वर्टेड सी शेप का टेबल वगैरह रहता है, सेंटर में चेयरमैन बैठ चेयरमैन सर बैठे रहेंगे और आजू बाजू में मेंबर्स बैठे रहेंगे। जो साइक रहती है वो जस्ट आपके कॉर्नर में रहती है, आपके हैंड जेस्चर्स वगैरह, ठीक है, बॉडी, आपका वे ऑफ टॉकिंग, वो जनरली क्वेश्चन नहीं पूछती, बहुत ही अगर उससे डाउट होगा तो ही क्वेश्चन पूछेंगी साइक, वरना they will just observe your body language कि किस तरीके से आप बात कर रहे हो, किस तरीके से प्रेजेंट कर रहे हो, है ना। तो गए, मतलब जैसे गए थोड़ी देर बाहर वेट किया, उन लोगों के ड्रिंक्स वगैरह, मतलब जो नाश्ता वगैरह सर्व वगैरह हो रहे थे, फिर बेल बजती है, बेल बजती है तो जो स्कॉट रहते हैं आपके साथ वो जाके गेट को खोलते हैं। आप जैसे घुसते हैं, मतलब घुसने की परमिशन लीजिए, मे आई कम इन सर, मतलब चेयरमैन को जाके चेयरमैन को विश कीजिए सबसे पहले, ठीक है, और आजू बाजू के मेंबर्स वगैरह को विश कीजिए, good morning sir, good morning ma'am. Generally लोग या तो चेयरमैन को विश करते हैं या फिर कर्टसी के कारण पहले जो लेडी मेंबर्स रहती है लेडी मेंबर्स को विश किया जाता है और फिर चेयरमैन वगैरह को विश किया जाता है। जैसे मैंने इनिशियली लेडी मेंबर को विश किया था, मेरे बोर्ड में जैसे दो लेडी मेंबर्स थी और तीन मेल मेंबर्स थे, तो उनने बैठने को बोला। तो ऑब्वियसली उस टाइम पे फर्स्ट अटेम्प्ट था, नर्वसनेस बहुत ज़्यादा थी, तो chairman somehow he figured out कि ये ये बंदा नर्वस है थोड़ा। तो he said that see Soumitra, first calm down, you want to have some breakfast. उन्होंने ऐसे करके ऑफर किया, वो तो देखो फॉर्मेलिटी रहती है, हाँ तो वहाँ पे कभी बोलना ही नहीं है हमें। उन्होंने बोला कि see this is just your personality test, your knowledge test have already be done, already already been taken in the preceding stages. तो यहाँ पे सब आपकी पर्सनैलिटी टेस्ट होगी, you just have to be yourself, be calm and just we are having a kind of conversation. Okay sir. तो उनने सबसे पहले पूछा कि since you are an mechanical engineering, मैं 2017 में मैकेनिकल एज ए मतलब मैकेनिकल इंजीनियर पास आउट हूँ, एंड UPSC सिविल सर्विस मेरा optional of geography and UPSC civil service experience के जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि जो स्पेशली इंजीनियर्स के साथ जो आर्ट्स बैकग्राउंड में आते हैं तो इंजीनियरिंग से कुछ खास लेना देना होता नहीं है। वो जैसे तैसे मतलब बहुत ही वर्बल वे में, बहुत ही मतलब इनफॉर्मल वे में हम लोगों ने बस डिग्री ली हो, ली हुई रहती है और स्पेशल कोई नॉलेज वगैरह नहीं रहता। तो इसी चीज़ का while I was giving mocks मेरे को डर था यार इंजीनियरिंग से क्वेश्चन ना पूछे, एंड स्टार्टिंग ही वहाँ से हो गई, ठीक है। उन्होंने पूछा since you are an mechanical engineer, तो आप ये बताइए कि मैकेनिकल के एप्लीकेशन से आप एडमिनिस्ट्रेशन में कैसे हेल्प कर सकते हैं। तो मैंने बताया कि एनवायरनमेंट पॉल्यूशन वगैरह में रहता है, उस टाइम पे B S four B S six norms वगैरह आने का बहुत चल रहा था, इसके बारे में बताया कि बेटर कॉम्प्रीहेंड मतलब अच्छे से मैं कॉम्प्रीहेंड कर पाऊंगा, ये सारी चीज़ें वगैरह पूछी उनने, ठीक है। फिर उनने पूछा अच्छा जैसे आप पॉल्यूशन देखो UPSC का पूरा इंटरव्यू कैसा रहता है, आप जो भी आंसर दोगे आपको पहले क्वेश्चन से कभी भी प्रॉब्लम नहीं होती, आपको नहीं पता, sorry sir I don't know बोल दो। बट if आपका जो भी नेक्स्ट क्वेश्चन वगैरह रहेगा आपका वो प्रीसीडिंग आंसर पे ही डिसाइड करेगा। जैसे मैंने क्या बोला कि एनवायरनमेंट वगैरह को कंट्रोल करने के लिए मैं it would be useful, है ना, बी एस सिक्स नॉर्म्स वगैरह बोला। तो सट से अगला क्वेश्चन उन्होंने क्या पूछा, अच्छा बी एस सिक्स नॉर्म्स में क्या क्या पैरामीटर्स रहते हैं। मैंने बता दिया कि उसमें पी पी एम सल्फर का फिफ्टी से टेन पी पी एम वगैरह में लाया जाता है, कैटालिटिक कन्वर्टर मतलब लगता है, ये तो पता था, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं थी। थर्ड चीज़ उनने क्या पूछा कि अच्छा अभी रिसेंटली बजट में, देखिए आप लिंक देखिए कहाँ से कहाँ तक कर रहा है, कि रिसेंटली बजट में अभी एक पॉल्यूशन मतलब ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेके एक बड़ा स्कीम वगैरह अनाउंस किया गया है, है ना, क्या क्या प्रोविजंस वगैरह लिए गए। तो मैंने बताया कि मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वगैरह को मतलब कि प्रमोट वगैरह किया जा रहा है, हाई हैवी सेस वगैरह लगाया जा रहा है, पार्किंग चार्जेस वगैरह बढ़ा दी जा रही है डीजल व्हीकल्स को, दस साल पुराने जो डीजल व्हीकल्स हैं उनको मतलब डिस्प्ले फेज आउट वगैरह कर दिया जा रहा है, ये सारी चीज़ें बताई। अब देखो वो एक पर्टिकुलर वर्ड सुनने के लिए बैठा था, FAME India scheme that I missed, तो वो सुन ही जा रहे, मतलब रुक ही नहीं रहे, मतलब okay okay carry on carry on बोली जा रहा है। अब यार हमारे पास तो लिमिटेड पॉइंट्स है, कितना बोले हम। तो इनिशियली क्या हुआ, उनने बोला कि जैसे मैंने when I was over, जब उनको भी समझ में आ गया कि यार अब इस बंदे के पास पॉइंट नहीं है, तो he said कि अच्छा you didn't heard about FAME India scheme, मैंने यस सर। तो उनने तुरंत पूछा why didn't you mention that, मैंने sorry sir it slipped out of my mind. तो ठीक है, ये वाली चीज़ हो गई। सेकंड क्वेश्चन फिर बाजू में मतलब राइट हैंड साइड में एक कोई थे, वो मतलब से बहुत रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर वगैरह थे, हालाँकि हमें बहुत डिटेल में पता नहीं चलता मेंबर्स के बारे में। तो उनने पूछा कि जैसे my father is working in intelligence bureau, तो वो फादर के प्रोफाइल के ऊपर आ गए कि आपके पापा का कैसा काम रहता है, कहाँ पे है, क्या है, किस तरीके से, आपने आईबी के लिए ट्राई क्यों नहीं किया, और फिर आप फोर्सेस वगैरह के लिए ट्राई क्यों नहीं करते, ये सारी चीज़ें वगैरह पूछी। तो मैंने जस्टिफिकेशन दिया कि हाँ मौका मिलेगा तो करूँगा, एग्जाम होगा तो डेफिनेटली I join वगैरह, ये सब सारी चीज़ें वगैरह बताई, है ना। तो वो he was a very decent person, उन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं, काफ़ी एजेड थे, उन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं पूछा। अब थर्ड आती है, वो मैम प्रोफेसर थी, I think शायद जे एन यू वगैरह में थी। तो उनने क्वेश्चन उठाया, यहाँ पे देखो मैं फंसा था, उनने क्वेश्चन उठाया कि इतने सारे अटैक हो रहे हैं, जैसे उरी अटैक हो रहा है, नगरोटा अटैक, उसके बाद जिस पुलवामा अटैक वगैरह हुआ था, तो उनने ये पूछा कि इतने सारे अटैक्स हो रहे तो don't you think these are the lacunas, these are the failure of our security forces और स्पेशली आईबी, क्योंकि अगर इस तरीके के इंटेलिजेंस आउटपुट अगर पहले से ही इंटरसेप्ट कर सकते थे तो इस तरीके के अटैक ही नहीं होते। तो बोलते कि तो तुम्हें क्या लगता है आईबी से, आईबी वाले सिर्फ फ्री में गवर्नमेंट से पैसा उठा रहे हैं? इस तरीके से उन्होंने डायरेक्ट बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दिया। और the thing what I learn in the mocks is कि आपको गवर्नमेंट के अगेंस्ट नहीं जाना, पर यह भी था कि आपको जो क्वेश्चन पूछते उसके अगेंस्ट नहीं जाना। तो मैंने बोला कि मैम देखिए, I think IB is doing a commendable job because due to lacuna, due to shortage of man power, staff वगैरह, ओवरबर्डनिंग ऑफ वर्क वगैरह, इन सब की वजह से क्या हो रहा है, आईबी के पास रिसोर्सेज कम है, बट स्टिल वो कोऑर्डिनेशन जैसे मैक हो गया, नेटग्रिड वगैरह, इन सब कोऑर्डिनेशन वगैरह से वो काफ़ी अच्छा काम कर रही है।
तो इतने बड़े इसमें से भी मतलब नो डाउट ये कुछ लिमिट तक फेलियर है आईबी का, पर अलोन आईबी को हम ब्लेम नहीं कर सकते। या आर्मी का भी फेलियर है, सीआरपीएफ, बीएसएफ वगैरह सबका एक कंबाइंड फेलियर है कि हमें मतलब इस तरीके से मतलब नहीं करना चाहिए। तो वो मतलब एक तरीके से थोड़ा ऑफेंसिव हो गई, बोले कि ना आप ये कैसे डिनाई कर सकती हो कि ये फेलियर नहीं है, टोटली आईबी का फेलियर है। तो मैंने बोला नहीं मैम, टोटली आईबी का फेलियर तो नहीं बोल सकते, इकलौते एजेंसी को आप कैसे responsible, border guarding force is not IB. तो उसके ऊपर वो बहुत मतलब को, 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 ये क्वेश्चन काउंटर क्वेश्चनिंग वगैरह चला जा रहा था। अब देखो इसमें मेरे को समझ में नहीं आ रहा था कि मैं अड़े रहूँ कि मैं सरेंडर कर दूँ, तो मैं बहुत पोलाइट वे में अपने पॉइंट्स को रखे जा रहा था। तो उनने फिर क्या किया, बोलते ठीक है, she pass on the baton to the next person. अब नेक्स्ट पर्सन ने देखो फिर इसके बाद थोड़ा जीएस टाइप में आ गया। उनने पूछा मेरे से कि उस टाइम पे जीएसटी वगैरह चल रहा था। जीएसटी का देखो सबसे ज़्यादा जो इशू आता है कॉपरेटिव फेडरलिज्म का, कि स्टेट्स बहुत ज़्यादा डिससेटिस्फाइड है। तो उन्होंने बोला कि जीएसटी एक तरीके से वेक स्कीम है। तो मैंने बोला नहीं, जीएसटी के फ़ायदे वगैरह बताए नहीं मैम, थोड़े बहुत अभी इनिशियली कोई भी चेंज आता है तो इनिशियली प्रॉब्लम्स होती है, पर लॉन्ग टर्म के लिए वो बहुत अच्छा रहता है। जैसे कि ये वन नेशन वन टैक्स को प्रमोट करेगा, मतलब इंटर स्टेट बिजनेस वगैरह को और ज़्यादा प्रमोट वगैरह करेगा, ठीक है। जो स्टेट मतलब डिसएडवांटेजेस में रहते थे जैसे कि नॉर्थ ईस्ट वगैरह, उनको स्पेशल एग्जेम्पशन दिया गया, स्टेट्स को जीएसटी काउंसिल में स्पेशल वोटिंग राइट्स वगैरह, टू थर्ड वोटिंग राइट्स वगैरह दी गई है। तो she was more और लेस सेटिस्फाइड, ओके। फिर उनने एक और क्वेश्चन पूछा कि फेस्टिवल्स के नेगेटिव चीज़ें वगैरह बताइए, तो ये भी बहुत ईजिली बता दिया कि मतलब दिवाली में क्या नेगेटिव चीज़ें वगैरह रहती है, लॉ एंड ऑर्डर वगैरह की प्रॉब्लम्स वगैरह, इस तरीके की चीज़ें वगैरह पूछी। अगला फिर आ, फिर वापस उन मैम ने पूछा कि अच्छा तो इसमें फेस्टिवल्स वगैरह में आईबी का क्या रोल रहता है, मतलब she was totally behind कि हाँ आपने मेरे पॉइंट को डिफाई कैसे कर दिया। तो मैंने बताया कि मैम इंटेलिजेंस गैदरिंग का काम रहता है, पुलिसिंग में हेल्प करती है, लॉ एंड ऑर्डर वगैरह को <clears throat> maintain करने में काम करती है, ठीक है, इस तरीके से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में से पूछा था राज्यसभा के ऊपर, राज्यसभा को वाइट चेम्बर क्यों बोला जाता है, मतलब कि मेन पावर तो जैसे लोकसभा के पास है, मनी बिल वगैरह डिसाइड करना लोकसभा ही करती है, ठीक है, नो कॉन्फिडेंस मोशन लोकसभा ही लाती है, तो राज्यसभा सभा का क्या काम है? आपको ऐसा नहीं लगता कि वो वाइट चेम्बर है फालतू में सरकार और जनता का पैसा वगैरह खर्च कर रहे हैं? तो I said कि नहीं मैम, मतलब यार कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है राज्यसभा का, तो सपोर्ट करना ही है। तो मैंने मतलब मेन मेन चीज़ें बताई कि ऑल इंडिया सर्विसेज वगैरह क्रिएट कर सकती है, फिर साथ ही साथ आपका स्टेट के स्टेट के एस्पिरेशंस को सेंटर में कैरी करती है, लोकसभा के डिसीजंस वगैरह जो पार्लियामेंट्री कमिटीज वगैरह को क्रॉस चेक वगैरह करती है, ठीक है। तो एक तरीके से चेक एंड बैलेंस वगैरह बना के रखती है। तो इसको होलिस्टिक वे में कवर किया, इसमें भी कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं थी, है ना। अब देखो इसके बाद आया था एक सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट। अब देखो जो हम लोग एथिक्स में केस स्टडी वगैरह पढ़ते हैं उस तरीके के मतलब सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट वगैरह देते हैं। उनने दिया था कि आप डीएम वगैरह हैं, मतलब डिस्ट्रिक्ट वगैरह के आप एक स्कीम है, वो स्कीम स्पेशली वनरेबल सेक्शंस वगैरह के लिए मतलब मेनली आपका वो रहता है, मतलब वनरेबल सेक्शंस के लिए मैंडेटेड है। अब एक एक बहुत ओल्ड एज कपल आया, वो फोर में से तीन क्राइटेरिया मीट कर रहे थे, पर एक क्राइटेरिया वो मीट नहीं कर रहे थे। अब इसमें क्या हो गया कि आपने अपने सोर्सेज से पता किया कि नहीं उनको से पैसों की सही में ज़्यादा ज़रूरत है, और आपके पास डिस्क्रिप्शन है कि आप एक मतलब फैक्टर को ओवरलुक करके उनको स्कीम में इंक्लूड कर सकते हो, तो आप इसमें क्या करोगे। देखो इस तरीके की केस स्टडीज मैंने एथिक्स में बहुत सॉल्व की थी।
तो ये मैंने बताया कि मैम डिस्क्रिशनरी पावर है, पर देखो हमारा जो मेन काम है to uphold the rule of law. तो सबसे पहले तो क्या करूँगा कि मैं उसमें इंक्लूड नहीं करूँगा क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग होंगे तो एक बैड प्रेसिडेंस टाइप सेट होता जाएगा। बट हाँ, अपने जो मेरे कॉन्टैक्ट्स रहेंगे, जो एनजीओ के साथ पहचान रहेगी या फिर उस तरीके का ओवरलैपिंग दूसरा स्कीम जिसमें वो फिट हो रहे हो उसमें उनको वो करूँगा। और इतना मैं अपने डिस्क्रिप्शन से उन आ, ये कर सकता हूँ कि उनके जो डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस वगैरह है उस टाइम पे डिजी लॉकर वगैरह बहुत ज़्यादा चला था, उसको ऑनलाइन मतलब फिट करा दो कि डॉक्यूमेंटेशन में प्रॉब्लम नहीं है, बस स्पीड अप प्रोसेस करके जल्दी से जल्दी उनको वो मिल जाता है। तो देखो एक तरीके से बैलेंस आंसर वगैरह रखा था, तो इसमें भी वो सेटिस्फाइड नहीं थे। तो उन्होंने बोला था कि देखो अगर इस तरीके से डिसीजन वगैरह लोगे, you are just twenty two years old, आप मतलब यू आप आपके हाथ में एकदम से एक पूरे डिस्ट्रिक्ट का कमांड आ जाएगा, तो I think we are you are immature वगैरह। तो वो देखो ये साइक बोल रही थी, ये एक तरीके से प्रेशर डालने की सिचुएशन होती है। तो मैंने अपने पॉइंट पे स्टे करा, बोला नहीं मैम इससे बेटर मेरे मतलब एज पर माई कंसाइंस मतलब I think this is the best solution and I would, और भी मैं लोगों से कंसल्ट करूँगा, एक डेमोक्रेटिक डिसीजन लूँगा, अपने सीनियर से बात करूँगा, इसमें और कुछ इंप्रूवमेंट हो सकता है। तो उन्होंने ही बोला कि आप देखो जब when law has given you power to take decision तो आप सीनियर से कंसल्ट करोगे। मैंने ऑब्वियसली मैं they have much more prudence, मेरे से ज़्यादा एक्सपीरियंस है तो मैं उनका एक्सपर्टाइज लूँगा ही, ताकि जो भी मेरा डिसीजन हो that would be guided by public interest. So they were they were more and more or less satisfied. फिर आखिरी में चेयरमैन के पास पैटर्न आता है तो दे आस्क, एक्चुअली देखो क्या रहता है, जैसे आप इंटरव्यू में जाते हैं तो आपका एक पासपोर्ट साइज का फोटो रहता है, पासपोर्ट साइज के आपके तीन फोटोज लगते हैं वहाँ पे, उसमें आपका टोकन नंबर नाम लिखा रहना पड़ता है और उसी फोटो को ये मतलब उन्होंने ऐसा करके दिखाया। एक्चुअली उसमें क्या रहता है, उस पासपोर्ट साइज फोटो के पीछे आपके मार्क्स चढ़ते हैं। तो उनने ऐसे करके दिखा के पूछा who is this person you know, तो yes sir this is this is an future IPS officer. तो बोलते कि ओके। फिर उन्होंने बोला कि ओके। फिर देखो जो डैफ की जो आपकी कॉपी रहती है ना, हाँ एक और चीज़ मैं बोलना भूल गया था, जो डैफ की जो कॉपी रहती है उसमें आपका प्रेफरेंस, आपका हॉबीज, आपका सारी चीज़ें वगैरह डली रहती है। आपका जो पूरा इंटरव्यू रहता है आपका डैफ फॉर्म वगैरह से रहता है। सॉरी इसको मेंशन करना स्टार्टिंग में भूल गया था मैं। तो इसमें क्या रहता है, उसके ऊपर से आपके प्रेफरेंस, आपका बैकग्राउंड, आपके एजुकेशन, सबके ऊपर क्वेश्चंस वगैरह होते हैं। उसी से पता चला था कि where does my father work वगैरह, ये सारी चीज़ें वगैरह थी। तो उनने मेरे से पूछा कि आपकी प्रेफरेंस में आईपीएस पहले क्यों है आईएएस से। अब देखो जनरली जो बोर्ड मेंबर्स रहते हैं they are either IAS officers और प्रोफेसर्स वगैरह रहते हैं, और जनरली आईपीएस वगैरह भी रहते हैं पर कम रहते हैं। आर्म फोर्सेस के भी एक आध बंदे वगैरह रहते हैं पर वो कम रहते हैं। तो इस वजह से क्या हुआ कि मेरे से पूछा गया आईपीएस क्यों, तो मैंने उसको जैसे वो देखो पहले से मेरा बहुत अच्छे से प्रिपेयर्ड था। मेरे को चाहिए था कि मैं सर मेरे को थोड़ी और चैलेंजिंग जॉब चाहिए, यूनिफॉर्म वगैरह जॉब चाहिए, मेरे को फील्ड में रहना है, लंबे टाइम तक फील्ड में रहना है। तो वो भी मैंने बताया था, तो वो भी एक तरीके से जस्टिफाइड था। तो इस तरीके से आखिरी में उन्होंने फोटो दिखाई, जब who is this person, I said this is an future IPS officer. फिर हम लोग कि ओके, मतलब काफ़ी खुश, मतलब उनने नॉर्मल सजेशन दिया, बोलते now it was great talking to you, you may go. फिर सबको उठ के विश किया and totally then I walked out. So this was all about my UPSC's interview experience. Thank you so much.